पूरी दुनिया अब तक इस्राइल और हमास का जो युद चल रहा है उसकी destructive जो images थी जिस तरीके की विद्वनसक तस्वीरे निकल कर सामने आई थी कोई अब तक भूल नहीं पाया चाहिए रश्या यूकरेन का युद हो या फिर इस्राइल और हमास का युद हो लेकिन इन समझय कि आकर हमास की संगतन की कहा जाता है यमन में यमन की सरकार का नहीं चलता है वहाँ पर जो है आदे से ज्जादा यमन जो है उसमें आदे से चुछ में हमास के वह क्या घ्याल सागर जहांपर सबसे जादा तेल का आयात नियात किया जाता है चाहर अ इसे में अब ही सबते ऐसे ये कुछ हुआ कि जिस तरीके से इस्राइल और हमास के युद की शुरुवात हुई तो हूती विद्रोहियों ने तमाम वो देश जो सपोर्ट कर रहे थे इस्राइल को उनके जंगी जहाजों कहने कि जो शिप्स वहां पर तैनाथ थे उनको निशाना बराना शुरू कर दिया 20 से जादा हमले जो हैं वो जंगी जाजों पर किये गए बार-बार जो है ये कोशिश की जाती रही तमाम देशों की तरफ से कि हूती विद्रोही जो है वो समझ जाए कि वो जो है बार-बार उन्हें कोशिश की जाती रही बार-बार बात करने की कोशिश की जाती रही चाहे हो भारत हो अमारिका हो ब्रिटेन हो चीन हो फ्रांस हो क्योंकि तमाम देशों के जहाद वहां पर उस लाल सागर में मौझूद है लेकिन ऐसा कुछ ने एक आपरेशन चला यह तस्वीर आप देखे नश्य ने जो हम प्रिटें होदा स्वाघ्स के थे ने जिस टरीके से इस्राइल में देखा तकab यहां पर हूती विद्रोई जो है वो लगाता रह रखी हैं उनको लेकर अब यह कोशिश की जाती रही लेकिन इन सब के बीच में अपْ यह समझे कि अब असर दुनिया पर क्या होगा क्योंकि तेल आयात निर्याद की बात करें तो सबसे बड़ा वैपारिक शेत्र जो है वो तेल का ही है ये बात हर को ही जानता है लेकिन अब जब इतनी जादा जंगी जहादों को निशाना बनाएगे और अब जब अमारिका और बिटेन साथ आकर ये उपरेशन कर रहे हैं तो जाहिर तोर पर ये कहा जा रहा है कि हूती विद्रोही जो है वो भी चुप नहीं बैटेंगे और आने वाले दिनों में अरब स साधर में और भी लड़ाई जो है वो तीसरे मोर्चे पर जो है वो बहुत जादा बढ़ सकती है